सर्दी जाती नहीं है कि गर्मी आ जाती है और जैसे ही गर्मी आती है तो हमें ठंडा ही पीने का, जूस पीने का, आइसक्रीम खाने का मन करता है। आपका भी करता होगा तो आप टेंशन मत लो। आज की ठंडाई रेसिपी आपके लिए ही है, आप भी बनाना और इन्जॉय करना। नमस्कार, मेरा नाम सीता कुमावत और मेरे चैनल sitascooking में आपका एक नई वीडियो में स्वागत है। आज बना रहे हैं शरबत जूस, जो आपको बहुत ही पसंद आने वाला है और इसको आप खाएँगे भी और पिएँगे भी, दोनों काम करेंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को एंड तक देखना और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना और ये ठंडाई रेसिपी आप एक बार बना के ज़रूर ट्राई करना। ठंडाई बनाने के लिए मैंने एक चम्मच सब्जा के बीज लिए, जिसको दस मिनट के लिए पानी में भिगो के रख देंगे, जिससे बहुत ही जल्दी फूल जाता है और इससे हमारे शरीर में बहुत ही ठंडक मिलती है। और गर्मी के मौसम में ये खाने से कोई भी फुंसी फोड़ा वगैरह भी नहीं होगा, आपके शरीर को बहुत ही फ़ायदा होगा। और वैसे ये चिकना भी होता है तो हमें और भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं ये खाने से। कई जन को ये पसंद भी नहीं होता है, तो आपको पसंद नहीं है तो आप इसकी भी कर सकते हो। इसको साइड में रख देंगे और तरबूज लेंगे, क्योंकि अभी गर्मी का सीज़न आ गया है तो तरबूज तो हर जगह मिलता ही है और बहुत ही अच्छा तरबूज मिल रहा है अभी। आप भी लेके आना और ये शरबत की रेसिपी ज़रूर बनाना और कब बना रहे हो मुझे कमेंट करके बताना। सबसे पहले तरबूज को कट कर लेंगे। और फ्रेंड्स आपको याद दिला दूँ, आज की मेरी शरबत बनाने की वीडियो आपको कैसी लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताना। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना और फैमिली फ्रेंड्स के साथ में शेयर भी करना, ताकि वो भी ऐसी शरबत वाली रेसिपी बनाए और गर्मी में इंजॉय करे। और वैसे भी फ्रेंड्स अभी होली आ रही है तो होली पे आपके घर पे कोई भी मेहमान आए तो आप ये शरबत वाली रेसिपी उनको बना के ज़रूर पिलाना। आपके मेहमान तो आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे और उनको बहुत ही पसंद आएगी। ये देख सकते हो बातों बातों में मैंने तरबूज को कट कर लिया है और तरबूज को मैंने ऐसे खड़े में कट किया है क्योंकि हमें इसके छोटे छोटे बारीक बारीक टुकड़े करने हैं तो हमें प्रॉब्लम नहीं हो और ज़्यादा टाइम नहीं लगे, हमारा टाइम बच जाए। इसके लिए मैं इसको लंबे पीसेस में कट कर रही हूँ। तो दो तीन पीस में और कट कर लेंगे इसको। और तरबूज में बहुत सारे बीज होते हैं तो उसको बीज को आप निकाल सकते हो। ये देख सकते हो इस तरीके से चाकू की नोक से निकाल सकते हो। अगर आपको चबा चबा के खाना है और इसका बीज नहीं निकालना है तो आप बीज के सहित ही रेसिपी बना सकते हो। ये देख सकते हो अभी इस तरीके से छोटी छोटी दूरी के अंतर में कट लगा लेंगे। ये देख पा रहे हो इस तरीके से। अभी हमें तरबूज के बारीक बारीक टुकड़े करने हैं और ढेर सारे टुकड़े करने हैं तो आप ये तरीका से बारीक बारीक टुकड़े कर सकते हो। आपका टाइम भी बच जाएगा और जल्दी से जल्दी आपका काम भी हो जाएगा। तरबूज को आपको शरबत में कितना छोटा बड़ा डालना है ये तो आपकी चॉइस है। आप छोटे बड़े टुकड़े अपनी पसंद से काट के डाल सकते हो। ये देख सकते हो सारे तरबूज के मैंने छोटे छोटे बारीक बारीक टुकड़े कर लिए और आपको इसको बाकी के बीज जो बचे हैं वो काटने के बाद में भी आप निकाल सकते हो, क्योंकि अंदर भी बहुत सारे बीज रहते हैं तो इसका बीज निकाल के हम तैयार कर लेंगे। और कोई बड़ा टुकड़ा रह गया है तो उसको भी बारीक बारीक कर लेंगे। और अभी एक बाउल में दूध लेंगे। दूध आप अपनी पसंद से कोई भी ले सकते हो, गाय का, भैंस का, या फिर गर्म करके ठंडा करके भी ले सकते हो। मैंने कच्चा ही गोल्ड दूध लिया है, बहुत ही अच्छा फुल क्रीम दूध है। और इसमें चीनी डाल देंगे दो बड़ी चम्मच। चीनी आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा डाल सकते हो। मैंने पीसी हुई चीनी की दो चम्मच डाली है आप चाहो तो मिश्री भी डाल सकते हो। और अभी सब्जा के बीज भिगो के रखे थे, वो कितने अच्छे से फूल गए। दो चम्मच डाल देंगे इसमें। आप कम ज़्यादा क्वांटिटी में अपनी पसंद से डाल सकते हो। अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे ताकि चीनी और सब्जा के बीज अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देख सकते हो। आप ऐसे भी इसको पी सकते हो। अभी और भी स्वाद बढ़ाने के लिए मैं इसमें दो चम्मच डाल रही हूँ रोज़ सिरप। आपके पास में रोज़ सिरप नहीं है तो आप इसमें रूहअफ़ज़ा भी डाल सकते हो। अगर रूहअफ़ज़ा और शरबत दोनों नहीं है तो आप इसमें गुलाब के फूल डाल के अच्छे से मिक्स कर सकते हो। रोज़ सिरप डाल के मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अगर आपको कम ज़्यादा डालना है रोज़ सिरप तो आप अपनी पसंद से कम ज़्यादा डाल सकते हो। टेस्ट के अनुसार टेस्ट घटाना बढ़ाना आपकी चॉइस है। अभी कटे हुए तरबूज के टुकड़े डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी बारी है इसमें बर्फ़ डालने की। वो आपकी चॉइस है कि कितना ठंडा और कितना नॉर्मल पीना है। मैं इसमें ढेर सारी बर्फ़ डालूँगी, जिसके लिए मैंने एक प्लेट में ही बर्फ़ को फ्रिज में जमाने के लिए रख दिया था। तो ढेर सारी हमारी बर्फ़ जम के तैयार हो गई है। तो इसके बड़े टुकड़े को साइड में कर देंगे और छोटे टुकड़े को ये शरबत के अंदर डाल देंगे। आपको इसमें बर्फ़ नहीं डालना है तो आप बर्फ़ स्किप कर सकते हो। मैंने दूध भी ठंडा लिया है और इसमें बर्फ़ भी डाली है तो बहुत ही गजब का हमारा ठंडाई रेसिपी बन के तैयार हो गई है। देख सकते हो, बहुत ही अच्छा गजब का हमारा शरबत बन के तैयार हुआ है। आप कम ज़्यादा क्वान्टिटी में बनाना चाहते हो तो कम ज़्यादा भी बना सकते हो। मैंने दो से तीन गिलास बनाया है। अभी इतना शरबत आप घर पे कम से कम आपको ज़्यादा से ज़्यादा लगेगा तो पचास रुपये लग जाएगा। और यही शरबत आप मार्केट से लेने जाओगे या फिर ठेले वाले से लोगे तो आपका कम से कम दो सौ से ढाई सौ रुपये लगेगा। तो आपका कितना फ़ायदा हुआ आप सोच भी सकते हो। अभी सर्व कर लेंगे। अपनी पसंद से आप कोई भी गिलास में या कटोरी में या फिर डिस्पोजल गिलास में अपने पसंद से आप डाल के सर्व कर सकते हो। मैंने कांच के गिलास में सर्व किया है। थोड़े से कटे हुए तरबूज के टुकड़े वो डाल लेंगे। पुदीना या हरा धनिया से गार्निश कर लेंगे। बहुत ही गजब का हमारा शरबत बन के तैयार है। आने वाली होली पे आप ये शरबत बनाना और गर्मियों में भी बना के एंजॉय करना। आज का शरबत बनाने का तरीका आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। आने वाली होली पे ये शरबत की रेसिपी ज़रूर बनाना और एंजॉय करना। और मिलते हैं ऐसे ही नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए बनाइए और एंजॉय करिए। Tata, bye bye.